नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका अपना दोस्त विक्की। मैं आपका अपने YouTube चैनल BIBA GARDEN पर स्वागत करता हूं। फ्लावर्स के बारे में दोस्तों अधिक जानकारी पाने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को like, subscribe, share and bell icon को प्रेस कर दे दोस्तों। दोस्तों आपको वीडियो में दिख रहा होगा यह एक कुंदा या Downey jasmine का plant है जो ढेर सारे फ्लावर से भरा हुआ है। दोस्तों आज मैं आपको कुंदा के प्लांट के बारे में जानकारी दूंगा, इसे कैसे लगाएं, इसे गमले या पॉट पे कैसे लगाएं, इसके बारे में मैं आपको पूरे डिटेल के साथ बताऊंगा दोस्तों। दोस्तों कुंदा का पौधा एक वाइन वाला प्लांट है दोस्तों। दोस्तों यह आपके वाल या ग्रिल पर आप इसे चढ़ा सकते हैं। यह आपके वाल या ग्रिल को पूरी तरह फूलों से भर देगा दोस्तों और यह पूरी तरह आपके वॉल पर बिछ जाएगा या आप इसे ग्रिल पर लपेट सकते हैं दोस्तों। यह आपके वॉल और ग्रिल को पूरी तरह से सफ़ेद फूलों से ढक देता है दोस्तों। दोस्तों कुंदा का plant में जो बेल होते हैं उसमें छोटे-छोटे पत्तियां आती हैं। उन्हीं छोटे-छोटे पत्तियों के बीच से कुंदे के फ्लावर की कलियां निकलती हैं। शुरुआत में कलियों का रंग दोस्तों कत्था कलर में होते हैं और जब यह खिलते हैं तब इसका कलर वाइट हो जाता है दोस्तों। लगभग इसका Downey jasmine का शेप या कुंदा का शेप स्टार लाइक होता है दोस्तों। दोस्तों इसके फ्लावर्स पर खुशबू नहीं होती है दोस्तों, लगभग भीनी भीनी थोड़ी बहुत खुशबू आती रहती है दोस्तों। दोस्तों बिगिनिंग में कुंदा के प्लांट में उसकी पत्तियां पौधे को पूरी तरह ढक लेती हैं, बट जब इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट होती है तब ये फ्लावर्स कुंदे के प्लांट को पूरी तरह ढक लेते हैं, जैसा कि आपको दिख रहा होगा दोस्तों वीडियो में। दोस्तों कुंदे के प्लांट में फ्लावरिंग विंटर सीजन के लगभग स्टार्टिंग से ही स्टार्ट हो जाते हैं और यह अपने फ्लावर को बंचेस में या गुच्छों में देते हैं दोस्तों। जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा होगा पूरे गुच्छों में यह फ्लावरिंग है और एक के एक बाद यह फ्लावरिंग करते जाते हैं। इसके फ्लावर लगभग दोस्तों इसके कली में एक से दो वीक तक बने रहते हैं।
और बहुत ही खूबसूरत और आकर्षक दिखाई देते हैं दोस्तों। दोस्तों, कुंदे के प्लांट का एक अलग ही अपना धार्मिक महत्व है दोस्तों। दोस्तों, बोला जाता है कि कुंदे का फ्लावर को शिव जी के चरणों में चढ़ाया जाता है दोस्तों, और यह फ्लावर शिव जी को बहुत ही प्रिय है दोस्तों। दोस्तों, यदि आप अपने कुंदे के प्लांट में अधिक फ्लावरिंग चाहते हैं तो आप इन इसका प्रूनिंग करते रहें। दोस्तों, आप कुंदे के प्लांट की प्रूनिंग करके आप इसे अलग-अलग शेप में भी दे सकते हैं। आप गोल शेप दे सकते हैं, आप चकोर शेप दे सकते हैं, जैसा शेप आप चाहते हैं दोस्तों वैसा दे सकते हैं और यह उसमें भी आपको फ्लावरिंग करता रहेगा और ढेरों सारे फ्लावरिंग करते रहेगा। दोस्तों, जिस जगह इसकी फ्लावरिंग होती है उस जगह यह पूरी तरह फूलों से भर देता है दोस्तों। दोस्तों, यदि आप कुंदा के पौधे को नर्सरी या गार्डन से ला रहे हैं तो आप इसके पौधे को ज़मीन या पॉट में कैसे लगाएं, चलिए दोस्तों देखते हैं। दोस्तों, यदि आप कुंदे के पौधे को गमले या पॉट में लगाना चाहते हैं तो इसकी बेलें बहुत ही लंबी होती हैं, इस कारण आप इसे 20 इंच के गमले पर लगाएं। दोस्तों, कुंदे के पौधे को आप गमले में लगाने से पहले गमले को आप पहले ड्रेनेज के लिए होल कर लें। होल करने के बाद उसके ऊपर आप कुछ पत्थरे रख दें ताकि यदि गमले पे एक्स्ट्रा पानी इकट्ठा होता है तो उस होल के द्वारा वह निकल जाए, जिससे पौधे की जड़ें सड़े ना। दोस्तों दोस्तों कुंदे के पौधे के लिए सॉइल मिक्सचर की बात करें तो आप इसके लिए अपने आसपास की लाल पीली मिट्टी या खेतों की मिट्टी 60% और कंपोस्ट, कंपोस्ट में आप वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद आप ले सकते हैं 30% दोस्तों, और 10% दोस्तों आप बजरी या रिवर की रेत ले सकते हैं दोस्तों। दोस्तों, कुंदे की प्लांटिंग करते वक्त आप ध्यान रखें कि गमले में लगभग 5 से 6 इंच की जगह नीचे बची रहे और कुंदे के प्लांट को आप लगभग 2 इंच ऊपर छोड़कर ही नीचे जगाएं दोस्तों, ताकि आपको वाटरिंग करते बने।
और उसकी जड़ नीचे तक फैल सके दोस्तों। दोस्तों, कंपोस्ट के रूप में आप डीएपी या एनपीके को भी आप तीन से चार दाने या चार से पाँच दाने आप गमले में उपयोग कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन इसके लिए आप दोस्तों सुबह शाम उसे वाटरिंग देते रहें, वरना यदि आप डीएपी और एनपीके देने के बाद इसे वाटरिंग नहीं करते हैं तो जड़ इससे जल जाएँगे दोस्तों। दोस्तों, इसके साथ ही आप गमले में नीम की खली का भी उपयोग कर सकते हैं। एक बाई दो इंच के नीम की खली का भी आप उपयोग कर सकते हैं ताकि गमले में कोई फंगस या कीड़े ना लगे, जिससे आपके कुंदे के पौधे को रूटिंग के दौरान किसी फंगस या कीड़े का सामना ना करे दोस्तों, और रूटिंग सड़ने की नौबत ना आए दोस्तों। दोस्तों, इसके साथ ही आप सरसों की खली का भी उपयोग कर सकते हैं, लगभग दो से तीन चम्मच। इसके साथ ही आप खाने के चूने का एक इंच का उपयोग कर सकते हैं दोस्तों। कुछ मात्रा में आप डाल दे सकते हैं उसमें, ताकि उसे न्यूट्रिशन मिलता रहे दोस्तों। दोस्तों, पौधे लगाने का उचित टाइम होता है इवनिंग टाइम दोस्तों। दोस्तों, ताकि आप पौधे को जब भी जड़ सहित लगाते हैं या फिर ट्रांसप्लांट करते हैं तो वह अपने आप को रात के या नाइट के मॉइस्चर पर रिकवर कर लेता है दोस्तों। दोस्तों, आप अपने गमले पर इसके साथ ही नीम के पानी का भी उपयोग करें। लगभग एक मुट्ठी नीम के पत्ते के साथ एक लीटर पानी में उबालें और उसके पानी का उपयोग आप अपने गमले पर 20 से 25 दिनों में करते रहें, ताकि फंगस आपके गमले पर इकट्ठे ना हो सके दोस्तों। दोस्तों, यदि आपके पास पर्याप्त ज़मीन है तो आप कुंदे के प्लांट को ज़मीन पर भी लगा सकते हैं। दोस्तों, आप इसे ज़मीन पर लगाएँगे तो आपको इसे ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे पाँच से दस इंच के गड्ढे में कंपोस्ट के साथ आप इसे लगा सकते हैं दोस्तों। दोस्तों, यदि आप इसे ज़मीन पर लगा रहे हैं तो आपको इसे ज़्यादा वाटरिंग करने की आवश्यकता नहीं है। दोस्तों, यह सनलाइट को बहुत ही पसंद करता है दोस्तों। इसे लगभग दिन में चार से पाँच घंटे की सनलाइट की आवश्यकता होती है दोस्तों।
दोस्तों, आप कुंदे के प्लांट को नर्सरी या गार्डन से ज़रूर लाकर अपने घर पर लगाएं। दोस्तों, यह plant easy to grow and easy to maintain plant है दोस्तों, और यह बहुत ही खूबसूरत दिखता है दोस्तों। इसके सफ़ेद सफ़ेद फ्लावर्स बहुत ही खूबसूरत लगते हैं और आपके यह गार्डन या बालकनी गार्डन को पूरे फूलों से भर देते हैं दोस्तों। दोस्तों, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो पर, जिसमें मैं आपको कुंदे के प्लांट को इजी तरीके से ग्रो करना सिखाऊंगा और आप इसे किस तरीके से आसानी से आप इसे अपने गार्डन या बालकनी गार्डन में लगा सकते हैं, यह बताऊंगा। धन्यवाद दोस्तों मेरे साथ बने रहने के लिए। प्लीज़ मेरे चैनल को like, subscribe, share and bell icon को प्रेस कर दे दोस्तों। धन्यवाद।